गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम सबसे पहले Tyloses के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, अनेक द्विबीजपत्री पादपों के तनों में जब काष्ठ परिपक्व हो जाती है, तब उस परिपक्व काष्ठ की जाइलम मृदुतक कोशिकाओं में एवं रश्मि मृदुतक कोशिकाओं में कुछ फूली हुई अतिवृद्धियाँ उत्पन्न होती है। और ये अतिवृद्धियाँ अपनी संलग्न वाहिकाओं में भित्तीय गर्तों के द्वारा प्रवेश करती है। डायग्राम में आप देखिए, ये एक जाइलम की वाहिका है, वेसल है। और वाहिका में यहाँ पे देखिए पिट, जिसको गर्त कहा जाता है, ये वाली संरचना है मृदुतक पेरेनकाइमा। और पेरेनकाइमा है वो उसमें कुछ फूली हुई अतिवृद्धियाँ उत्पन्न होती है। ये देखो अतिवृद्धियाँ दिख रही है। और ये अतिवृद्धियाँ जिस प्रकार इस साइड में आपको पिट या गर्त दिखाई दे रहे हैं, उसी प्रकार की पिट यहाँ भी स्थित है। तो इन पिट्स या गर्तों के द्वारा ये अतिवृद्धियाँ जाइलम वाहिकाओं में प्रवेश कर रही है। वाहिकाओं की गुहा में प्रवेश करने के बाद ये गुब्बारे के समान फूल जाती है। ये देखिए Tyloses आप देख सकते हो, गुब्बारे के समान फूली हुई संरचना बन रही है। और इन फूली हुई गुब्बारे जैसी संरचनाओं को ही Tyloses कहा जाता है। एक और मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। अनेक द्विबीजपत्री पादपों के तनों में काष्ठ जब परिपक्व हो जाती है, तब उस परिपक्व काष्ठ की जाइलम मृदुतकी कोशिकाओं और रश्मि मृदुतक कोशिकाओं में कुछ फूली हुई अतिवृद्धियाँ उत्पन्न होती है। और ये अतिवृद्धियाँ अपनी संलग्न वाहिकाओं में गर्तों के द्वारा प्रवेश करती है। और वाहिकाओं की गुहा में प्रवेश करने के बाद ये गुब्बारे के समान फूल जाती है और इन गुब्बारे के समान फूली हुई संरचनाओं को ही Tyloses कहा जाता है। यह Tyloses प्राय निष्क्रिय होती हुई द्वितीयक जाइलम काष्ठ में बनती है। किसमें बनती है? द्वितीयक जाइलम में ही Tyloses का निर्माण होता है। और कई बार तो वाहिका की गुहा में इतनी अधिक संख्या में Tyloses बन जाते हैं कि वाहिका की पूरी गुहा Tyloses से भर जाती है। और जब Tyloses पूरी तरह से विकसित हो जाता है, तब प्राय इसमें अनेक अजैविक कोशिकीय रसायन जैसे स्टार्च, रेजिन, गोंद आदि भर जाते हैं। पुराने Tyloses की भित्ति भी मोटी हो जाती है।
अब यदि हम बात करें टाइलोसिस की आकार और आकृति की, तो टाइलोसिस का आकार और आकृति वाहिकाओं के व्यास पर निर्भर करता है। वे जाइलम ऊतक जिनमें जाइलम मृदुतक नहीं पाया जाता है और रश्मि मृदुतक भी नहीं होता है, उस द्वितीयक जाइलम की वाहिकाओं में टाइलोसिस नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया टाइलोसिस का निर्माण जाइलम मृदुतक और रश्मि मृदुतक से ही होता है। तो ऐसा जाइलम ऊतक जिसमें जाइलम मृदुतक और रश्मि मृदुतक अनुपस्थित होता है, ऐसे जाइलम की वाहिकाओं में टाइलोसिस नहीं पाए जाते हैं। टाइलोसिस प्राय अंतःकाष्ठ हार्टवुड में अधिक संख्या में पाए जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम हार्टवुड या अंतः काष्ठ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी आप ध्यान रखो कि टाइलोसिस जो है वो अंतःकाष्ठ या हार्टवुड में अधिक संख्या में पाए जाते हैं और इनमें जब अजैव पदार्थ, जो अभी मैंने आपको बताया स्टार्च, गोंद, रेजिन, जब इनमें भर जाते हैं तब ये जल और वायु के प्रवेश को रोकने में भी सक्षम होते हैं। टाइलोसिस में जब अजैव पदार्थ भर जाते हैं तब ये वाहिका में जल और वायु के प्रवेश को भी रोक देते हैं। साथ ही इनमें जीवाणु और कवक का संक्रमण भी नहीं होता है। टाइलोसिस में पाए जाने वाले गोंद और रेजिन के कारण टाइलोसिस की उपस्थिति में जीवाणु और कवक का संक्रमण भी काष्ठ में नहीं होता है। इसी कारण अंतःकाष्ठ को अधिक उपयोगी, मजबूत और आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण बनाने में टाइलोसिस का सक्रिय योगदान होता है। कुछ द्विबीजपत्री तने जैसे ओक, मॉरस तथा वाइटिस की काष्ठ में टाइलोसिस काफ़ी अधिक पाए जाते हैं। तने के घाव बढ़ने के समय भी टाइलोसिस का निर्माण होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे types of wood on the basis of presence of vessels, कि जो कास्ट या वुड बनी है उसमें वेसल्स प्रेजेंट है या एब्सेंट है, वाहिकाएं उपस्थित है या अनुपस्थित है, उसके आधार पर कास्ट या वुड दो प्रकार की होती है। फिर से रिपीट कर देती हूँ कि जो कास्ट बनी है उस कास्ट में वाहिकाएं प्रेजेंट है या एब्सेंट है, यानी वेसल्स उपस्थित है या अनुपस्थित है, इसके आधार पर कास्ट या वुड दो प्रकार की होती है। Number one non porous wood, अरंध्री कास्ट, और नंबर टू पोरस वुड, सरंध्री कास्ट।
सबसे पहले हम देखेंगे अरंध्री कास्ट। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हो कि जो जिम्नोस्पर्म पादप होते हैं उनमें वाहिकाएं या वेसल्स अब्सेंट होती है। जिम्नोस्पर्म पादपों का जो जाइलम होता है उसमें उनमें उस जाइलम में वाहिकाएं अनुपस्थित होती है। तो जिम्नोस्पर्म में जो कास्ट पाई जाती है उसको अरंध्री कास्ट या नॉन पोरस वुड कहा जाता है। ऐसी कास्ट या ऐसी वुड जिसमें वाहिकाएं अनुपस्थित होती है वो नॉन पोरस वुड या अरंध्री कास्ट कहलाती है। नॉन पोरस वुड को सॉफ्ट वुड भी कहा जाता है। लेकिन जिम्नोस्पर्म में एक अपवाद है एफिड्रा। एफिड्रा जो पादप होता है उसमें वाहिकाएं पाई जाती है, तो एफिड्रा में पाई जाने वाली कास्ट को नॉन पोरस कास्ट या अरंध्री कास्ट नहीं कहा जा सकता। एफिड्रा में पाई जाने वाली कास्ट को अरंध्री कास्ट नहीं कहा जा सकता। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ कि जिम्नोस्पर्म पादप या एस जिम्नोस्पर्म पादपों में पाई जाने वाली कास्ट या फिर ऐसी कास्ट जिसमें वाहिकाएं नहीं पाई जाती है, ऐसी कास्ट नॉन पोरस या अरंध्री कास्ट या नॉन पोरस वुड कहलाती है। और इसका अपवाद है एफिड्रा, क्योंकि एफिड्रा में वाहिकाएं पाई जाती है और नॉन पोरस वुड को सॉफ्ट वुड भी कहा जाता है। दूसरा टाइप है पोरस वुड। तो पोरस वुड ऐसी वुड या ऐसी कास्ट जिसमें वाहिकाएं और वाहिनिकाएं पाई जाती है, ऐसी कास्ट को पोरस वुड या सरंध्री कास्ट कहा जाता है। और ऐसी कास्ट जो है वो द्विबीजपत्री तनों में पाई जाती है। जो एंजियोस्पर्म द्विबीजपत्री पादप होते हैं उनमें पाई जाने वाली कास्ट को सरंध्री कास्ट या पोरस वुड कहा जाता है, क्योंकि इसमें जाइलम वाहिकाएं पाई जाती है। और पोरस वुड को हार्ड वुड भी कहा जाता है। जो नॉन पोरस वुड होती है उसको सॉफ्ट वुड कहा जाता है और पोरस वुड को हार्ड वुड भी कहा जाता है। लेकिन यदि अपन बात करें एक पुरातन द्विबीजपत्री पादप है ड्रीमिश, ड्रीमिस के तने में वाहिकाएं अनुपस्थित होती है। जैसा हमने नॉन पोरस वुड में देखा था कि नॉन पोरस वुड है वो जिम्नोस्पर्म पादपों में पाई जाती है, और लेकिन उसमें एक अपवाद होता है एफिड्रा, क्योंकि एफिड्रा के जाइलम में एफिड्रा के कास्ट में वाहिकाएं पाई जाती है। उसी प्रकार पोरस वुड की यदि बात करें तो पोरस वुड द्विबीजपत्री पादपों में पाई जाती है, क्योंकि उनमें पाई जाने वाली वुड में या कास्ट में वाहिकाएँ पाई जाती है। लेकिन इसका भी एक अपवाद है, एक पौधा है द्विबीज पुरातन द्विबीजपत्री पादप है ड्रीमिश, उसके तने में वाहिकाएं अनुपस्थित होती है।
काष्ठ का दूसरा प्रकार हम देखते हैं वाहिकाओं के अरेंजमेंट के आधार पर। तो types of wood on the basis of arrangement of vessels, वाहिकाओं की व्यवस्था या विन्यास के आधार पर पादपों में दो प्रकार की काष्ठ पाई जाती है। Number one ring porous wood, वलय छिद्रिल काष्ठ, और दूसरी होती है डिफ्यूज्ड पोरस वुड, जिसको विस्तृत छिद्रिल काष्ठ कहा जाता है। देखो यहाँ पे दो डायग्राम है। ए वाला जो डायग्राम है वो है रिंग पोरस वुड का और बी वाला डायग्राम है डिफ्यूज पोरस वुड का। देखिए दोनों में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले हम देखेंगे रिंग पोरस वुड या वलय छिद्रिल काष्ठ। तो इस प्रकार की काष्ठ में दो भिन्न व्यास वाली वाहिकाएं पाई जाती है। कुछ वाहिकाएं का व्यास ज़्यादा होता है, कुछ का व्यास कम होता है। तो देखिए यहाँ आप ए वाले डायग्राम में देखिए दो टाइप की वाहिकाएं आपको दिख रही है। कुछ वाहिकाएं देखो छोटी है, कुछ वाहिकाएं बड़ी भी है। तो बसंत काष्ठ यानी बसंत ऋतु में जो काष्ठ बनती है उसकी वाहिकाएं बड़ी गुहा वाली होती है और शरद ऋतु में जो शरद काष्ठ बनती है उसकी वाहिकाएं अपेक्षाकृत संकरी या छोटी गुहा वाली होती है। अर्थात वलय छिद्रिल जो काष्ठ होती है उसमें दो प्रकार की वाहिकाएं पाई जाती है। कुछ वाहिकाएं बड़ी होती है या जिनकी गुहा बड़ी होती है, कुछ वाहिकाओं की गुहा छोटी होती है। तो जो वाहिकाएं बसंत ऋतु में बनती है उनकी गुहा बड़ी होती है और जो वाहिकाएं शरद ऋतु में बनती है उनकी गुहा अपेक्षाकृत छोटी होती है। और दूसरी टाइप की जो काष्ठ है वुड है उसे बोलते हैं डिफ्यूज्ड पोरस वुड, विस्तृत छिद्रिल काष्ठ। तो इसमें देखो क्या होता है, कुछ पादपों में क्या होता है, बसंत ऋतु में बनने वाली और शरद ऋतु में बनने वाली वाहिकाओं की जो गुहा होती है उसके व्यास में कोई सुस्पष्ट अंतर नहीं पाया जाता है। अर्थात कुछ पादपों में बनने वाली बसंत काष्ठ और शरद काष्ठ में या बसंत ऋतु और शरद ऋतु में बनने वाली वाहिकाओं की गुहा या जो व्यास है उसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता, लगभग वो समान सी होती है। इस प्रकार की काष्ठ को डिफ्यूज्ड पोरस काष्ठ वुड या फिर विस्तृत छिद्रिल काष्ठ कहा जाता है। यहाँ आप देखिए डायग्राम में, इस बी वाला जो डायग्राम है इसमें जितनी भी वाहिकाएँ हैं उनका व्यास जो है वो लगभग समान है। पहले वाला आपने रिंग पोरस वुड देखा था, उसमें दो प्रकार की वाहिकाएँ थी, कुछ का व्यास कम था, कुछ का व्यास ज़्यादा था। लेकिन जो डिफ्यूज पोरस वुड होती है, विस्तृत छिद्रिल जो काष्ठ होती है, उसमें पाई जाने वाली वाहिकाओं का व्यास है वो लगभग समान होता है, व्यास में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। Thank you.